अगर तीन तलाग इस्लाम का जरूरी अंग है तो पाकिस्तान में क्यों नहीं होता भाई भारत के मुसल्मान भाई बेनों को भी ये समझना होगा कि कौन से राजनीतिक दल उन्हें भड़का करके उनका फायदा लेने के लिए उनको बरबास कर रहे हैं जह जह शितला मातर की देश के यशश्वी प्रधान मंत्री जी को मेरा बहुत बहुत प्रणाम है प्रधान मंत्री जी बोड बैंक की राजनीति करने वाले उन्होंने देश को बहुत नुकसान पहुचाया है जैसे ही मोदी दी बड़ा काम देश के लिए करते हैं इनका विरोध का नारा सात्वे आस्वान पे पहुच जा जाता है पहले हमने देखा था कि यह सभी तीन तलाग का बहुत विरोध कर रहे थे और अब योनिफ्र सिविल कोड का विरोध कर रहे हैं जिससे हमारे जो मुस्लिम भाई बहन हैं उनको काफी ब्रहम हो रहा है और वे सब ब्रहमित हो जा रहे हैं। कैसे इनको हम समझाएं किर्पया अपना मारगर्शन प्रदान करें। एक तो मैं आपको बदाई देता हूं आपने सवाल पूछा। इस सवाल से मैं पूरा विश्वा से कह सकता हूं कि आप जमीन से जुड़ी हुई कार करता है लोगों के बीश्ट रहकर के लोगों के सुख दुख को जानने वाली बेहन हैं आप और इसलिए मैं पहले तो आपको बदाई देता हूं। देखिए मुझे लगता है यानि देखिए हमें थोड़ा अध्यान करना चाहिए। मुझे लगता है कि जो भी तीन तलाक के पक्षमे बाते करते हैं, तीन तलाक की वकालत करते हैं, ये वोट बेंग भूखे लोग मुस्लिम बेटियों के साथ बहुत बड़ा अन्याय कर रहे हैं। अज़ा कुछ लोगों को लगता है कि पर ये तीन तलाक से तो सिर्फ महिलाओ को ही बात हो रही है। तीन तलाक से जो नुक्सान होता है न वो सिर्फ बेटियों को होता ऐसा नहीं है। उसका दाइरह उससे भी बड़ा है। आप सोचिए। बहुत ही अर्मानों के साथ बेटी को शादी करकर के ससुराल भेजा हो। और आरदस साल के बाद तीन तलाक कह करके उसको कोई निकाल दे। तो उस माबाप का क्या होगा जिसके घर में बेटी वापिस आती है। उस भाई का क्या होगा वो भाई पिता सब उस बेटी की चिंता में इतने दुखी हो जाते हैं। इसलिए तीन तलाक से सिरफ बेटियों को ही अन्याय होता है इतना नहीं। पूरे परिवार तबाह हो जाते हैं। माता पिता भाई सब दुखी हो जाते हैं। और देखिए दुनिया के अनेक मुस्लिम बाउले देश। इसका इसलाम से समंध होता तो दुनिया का कोई मुस्लिम देश तीन तलाक खतम नहीं करता। मुस्लिम बाउले देश जहां पूरी तरह इसलाम राज्य है वहां भी तीन तलाक बंद कर दिया है। मैं परसो हूँ इजिप्त में था मिस्र में था। मिस्र में इजिप्त में 90% से ज़्यादा सुनि मुस्लमान समाज है। और इजिप्त में आच्छे 80-90 साल पहले तीन तलाक की प्रधा को समाप्त कर दिया। हमसे 90 साल पहले अगर तीन तलाक इसलाम का जरूरी अंग है तो पाकिस्तान में क्यों नहीं होता भाई। अगर तीन तलाक इसलाम का जरूरी अंग है तो इंडोनेशिया में क्यों नहीं होता। अगर तिन तलाग इस्लाम का जरूरी अंग है तो कतर, जॉर्डन, सीरिया, बंगलादेश ये तो सारे मुस्लिम बस्ति वाले देश हैं वहाँ पर उनको मन क्यों कर दिया मैं समझता हूँ कि मुसलमान बेटियों पर तीन तलाग का फंदा लटका कर, कुछ लोग उन पर हमेशा अत्याचार करने की खुली छुट चाते हैं यही लोग तीन तलाग का समर्थन भी करते हैं और मैं जानता हूँ कि इसलिए ही मेरी मुसलिम बेटियां मैं जब भी जहां जाता हूँ वो भाजपा के साथ कड़ी रहती है, मोदी के साथ कड़ी रहती है आत्यों, भारत के मुसल्मान भाई बेनों को भी यह समझना होगा कि कौन से राजनितिक दल उन्हें भड़का करके उनका फाइदा लेने के लिए उनको बरबात कर रहे हैं आजकल हम देख रहे हैं कि यूनिपॉर्म सिविल कोड के नाम पर ऐसे लोगों को बढ़काने का काम हो रहा है आप मुझे बताईए एक घर में परिवार के एक सदसे के लिए एक कानून हो परिवार के दूसरे सदसे के लिए दूसरा कानून हो तो क्या वो गर चल पाएगा क्या कभी भी चल पाएगा क्या फिर ऐसी दोहरी व्यवस्ता से देश कैसे चल पाएगा हमें याद रखना है कि भारत के संविधान में भी नागरीकों के समान अधिकार की बात कही गई है साथियों ये लोग हम पर आरोप लगाते हैं लेकिन सच ये है कि यही लोग मुसल्मान मुसल्मान करते हैं अगर ये मुसल्मानों के सही माइने में हितेशी होते तो अधिकाउस परिवार मेरे मुसल्म भाई बहन स्विक्षा में पीछे न रहते हैं रोजगार में पीछे न रहते हैं मुसिबत की जिंदगी जीने के लिए मजबूत नहीं रहते हैं और सुप्रिम कौट ने बार बार कहा है सुप्रिम कौट डंडा मारती है कह रही है कौमन सिविल कौट लाओ लेकिन ये वोट मेंक के भुखे लोग रहते हैं अज़ा मैं आपको एक वहर बात बताने जाता हूं अगर आप हमारे मुसल्मान भाई बैनों की तरफ देखोगे और मैं देखता हूँ कि जो हमारे पस्मंदा मुसल्मान भाई बैना है ये वोट बैंक की राजनिती करने वालों ने हमारे जो पस्मंदा मुसल्मान भाई बैन है उनका तो जीना भी मुश्किल करके रखा हुआ है वो तो तबाह हो गए है उनको कोई फाइदा नहीं मिला है वेकस्ट में घुजरा करते हैं उनके आवाज सुनने के लिए कोई तयार नहीं है उनके ही धर्म के एकवर्ग ने पस्मंदा मुसल्मानों का इतना सोशन किया है लेकिन इसको उपर कभी देश में चर्चा नहीं हुई जो पस्मंदा मुसल्मान है उन्हें आज भी बराबरी का हक नहीं मिलता उन्हें नीचा और अच्छूत समझा जाता है इसी समाज में मैं मुसल्मान समाज की बात कर रहा हूँ मुसल्मान भाईयों में जो हमारे पस्मंदा भाई बेहन है जो पिछडे हुए हैं मैं उनकी बात करता हूँ पस्मंदा मुसल्मान मोची होते हैं पिस्ती होते हैं, जोगी होते हैं, लाल बेंगी होते हैं, बटियारा होते हैं, मिरासी होते हैं, डफाली होते हैं, मुकेरी होते हैं, मदारी होते हैं, जुलाहा होते हैं, लंबाई होते हैं, बेजा होते हैं, बामनिया भी होते हैं, छिया होते हैं, लहरी होते हैं, हलदर होते हैं, सिकदर होते हैं, कितनी ही जातिया ये सब इतने पिछड़े रहे हैं इनके साथ इतना भेदभाव हुआ है भाईयो भेनो इस भेदभाव का नुक्सान उनकी कई भीडियों को भुगत ना पड़ा लेकिन भाजपा देश के हर नागरिक के लिए सबका साथ सबका विकात की भावना से काम कर रही है आईश्मान भारत योजना ने उन्हें भी स्वात्त सुविदा का हक दिया है पी एम आवास योजना के तहट उन्हें भी अपना पका घर मिल रहा है बीजेपी के कायर करता जब इन तत्यों वर तरकों के साथ मुसल्मान भाई बेहनों के पास जाएंगे तो उन्हें जादा बहतर तरीके से समझाएंगे और उनका ब्रम भी धूर होगा और इसलिए आपने जो सवाल मुझे बेहन जी पूछा है बड़े विश्वात के साथ जाएए और उनके सुख दुख दूर करने के में उनकी कठिनाईयों को दूर करने में एक कार करता के नाते समान ताका भाव से आप प्रयास किजिए जरूर वो आपकी बात मानेंगे समझेंगे भी